IIT Bombay में करीब 36 परसेंट लोगों को नौकरी नहीं मिली। और ये कोई बहुत बड़ा पॉम्प एंड शो की बात नहीं है, ये पॉलिटिकल बात नहीं है, ये बहुत ही पेनफुल बात है, क्योंकि आईआईटी जैसे बच्चों को अगर नौकरी नहीं मिल रही है IIT Bombay मतलब हम लोग जैसे तो कभी एज्यूम ही नहीं कर सकते थे कि हमें एडमिशन मिलता है IIT Bombay में या आईआईटी के कहीं पे भी, तो वहाँ पे अगर 36 परसेंट बच्चों को नौकरी नहीं मिल रही है तो मेरे हिसाब से बहुत पेनफुल बात है ये। ये हमारा 8.2 परसेंट जी जो ग्रोथ है, ऐसा ग्रोथ का क्या काम कि बच्चों को नौकरी ही नहीं मिल रही है हमारे देश में। और कितने बच्चे हैं, 200, 500, हज़ार बच्चों की नौकरी नहीं मिल रही है। इसका ये मतलब होता है कई बार कि आपके घर में पैसा पड़ा है लेकिन लोग भूखे बैठे हैं। मतलब ऐसे पैसे का क्या काम जब लोगों को ही खाना नहीं मिल रहा है, तो वही वाली बात है।